दोस्तों youcanearn YouTube channel को subscribe करने के लिए दबाएं subscribe का बटन और घंटी का बटन जरूर दबाएं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel में। आज मैं एक बेहतरीन अपडेट लेके आया हूं और एक बेहतरीन नौकरी के बारे में भी आप लोग को बताने वाला हूं, जिसका नाम है सामुदायिक शौचालय में caretaker. जी हां दोस्तों, सामुदायिक शौचालय में caretaker. और दोस्तों इस वीडियो के अंत में मैं आपको मेट जो मनरेगा में नियुक्ति की जा रही है एक तरीके के सुपरवाइजर्स की, उसके बारे में बहुत सारे मैं कमेंट का जवाब देने वाला हूं। तो उम्मीद करूंगा दोस्तों आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखेंगे। इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले बताने वाला हूं कि caretaker क्या होता है और इसकी भर्ती कहां होती है और कैसे होती है, इसमें कितना आपको सामान दिया जाता है, कितने आपको वेतन दिए जाते हैं और क्या क्या सामान सरकार के द्वारा दिया जाता है। इसी चीज़ को ध्यान में रख के मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि सामुदायिक शौचालय में caretaker की भर्ती कितनी आसान है, इस भर्ती में कैसे आप अपने आप को सिलेक्ट कर पाएंगे, अपने आप को चयनित करा पाएंगे। दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को और इस वीडियो में आपको डिटेल बताने वाला हूं caretaker और मेट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, तो caretaker के बारे में जहां तक सवाल आता है तो caretaker की भर्ती सरकार के द्वारा सामुदायिक शौचालय में की जा रही है। जैसा कि दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि सामुदायिक शौचालय जो होता है सरकार के द्वारा एक बहुत बढ़िया इनिशिएटिव लिया गया है। गांव-गांव, घर-घर, हर जगह शौचालय की सुविधा सरकार के द्वारा दी जा रही है। दोस्तों आप लोगों को तो पता ही होगा कि आजकल सरकार बहुत सारी ऐसी योजनाओं को लॉन्च कर रही है जिसके तहत ग्रामीण लोगों का भी भला हो और उसी के साथ शहरों लोगों का भी भला हो। इसी चीज़ को ध्यान में रख के इस वीडियो में आप लोग को बता रहा हूं कि caretaker क्या होता है। दोस्तों caretaker सामुदायिक शौचालय में एक भर्ती होती है, एक पोस्ट होती है, एक पद होती है जिस पर सरकार के द्वारा नियुक्ति की जाती है। और बस caretaker का काम इतना होता है कि उस सामुदायिक शौचालय की समय समय पर साफ सफाई और देख रेख करना होता है, ताकि जिस भी गांव की समय समय पर साफ सफाई और देख रेख करना होता है, ताकि जिस भी गांव में सामुदायिक शौचालय बनाया गया है उस सामुदायिक शौचालय का देख रेख वहां के लोग के साथ साथ caretaker भी बड़े अच्छे तरीके से करें। जैसे कि पानी की व्यवस्था, अगर कहीं कोई टोटी टूट जाती है या कहीं कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो उसकी व्यवस्था, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखकर एक caretaker यानी एक सुपरवाइजर की नियुक्ति सरकार के द्वारा की जा रही है। दोस्तों ये बहुत ही बेहतरीन गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, सुनहरा अवसर है जिसमें आप लोग अपने आप को सामुदायिक शौचालय में caretaker या फिर मनरेगा में मेट के तौर पर नियुक्ति पा सकते हैं। दोस्तों देखिए, अगर रेपुटेशन की बात आती है तो नौकरी कोई खराब या गलत नहीं होती है। आपको दोस्तों वो समय याद होगा जब सफाई कर्मी में पीएचडी होल्डर भी अप्लाई किए थे और बहुत सारे ऐसे पोस्ट ग्रेजुएट भी हैं जो सफाई कर्मी का काम कर रहे हैं।
तो इसी चीज़ को ध्यान में वीडियो में आप लोगों के सारे डाउट क्लियर कर देना चाहता हूं कि किस तरीके से सामुदायिक शौचालय में caretaker की भर्ती आप पा सकते हैं। दोस्तों अगर आप कहेंगे caretaker पर मैं एक डिटेल वीडियो लेके आऊं तो मैं caretaker पर एक डिटेल वीडियो ले आऊंगा और डिस्ट्रिक्ट वाइज आपको बताऊंगा कि किस डिस्ट्रिक्ट में कितने caretaker की नियुक्ति हो चुकी है और कितने caretaker की नियुक्ति होनी बाकी है। दोस्तों अब हम लोग बता देते हैं कि ज़्यादातर हमारे भाई बहन कमेंट कर रहे हैं कि caretaker की नौकरी में वेतन कितना मिलेगा। दोस्तों आपको मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि caretaker के पद पर आपको 6000 रुपये हर महीने सरकार के द्वारा दिए जाएंगे। ये वेतन के तौर पे सरकार के द्वारा आपको दिए जाएंगे। और एक और ख़ास बात बता देना चाहता हूँ, इसमें जो 3000 रुपये हर महीने आपको दिए जाते हैं, इसमें सरकार आपको सामान खरीदने के पैसे देती है। कई जगह, कई सामुदायिक शौचालय केंद्रों में, कई डिस्ट्रिक्ट में, कई मंडल में सरकार सामान खुद से उपलब्ध कराती है। जी हाँ दोस्तों, सरकार सामान खुद से उपलब्ध कराती है। इसी चीज़ को ध्यान में रख के मैं आपको बता देना चाहता हूं कि सामान जो आता है वो कौन कौन सा सामान होता है जिसमें सरकार के द्वारा आपको दिया जाता है। नंबर 1 झाड़ू, नंबर 2 साबुन, नंबर 3 ग्लव्स, नंबर 4 मग, नंबर 6 केमिकल। यानी वो सारे केमिकल दिए जाते हैं जिससे आप अपने सामुदायिक शौचालय की साफ सफाई करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है। तो जो 3000 रुपये सरकार के द्वारा दिए जाते हैं वो यही सारे छोटे मोटे सामान को खरीदने के लिए दिए जाते हैं ताकि आपके सामुदायिक शौचालय की मरम्मत और देखरेख काफ़ी अच्छे से हो सके। दोस्तों आगे चलते हैं। ये भी ज़्यादातर लोगों का कमेंट आ रहा है, क्या सरकार रखरखाव के लिए पैसे भेजेगी? जी हाँ दोस्तों, सरकार हर 6 महीने पे आपके शौचालय का इंस्पेक्शन, निरीक्षण करवाएगी अपने अधिकारियों के द्वारा, अपने ब्लॉक स्तर के अधिकारियों के द्वारा। वो एक ऑडिट सीट बना के सरकार को देंगे कि इतने पैसे की ज़रूरत है, इस सामुदायिक शौचालय में बड़ा क्षतिग्रस्त हुआ है या कोई बड़ी क्षतिपूर्ति हुई है। इसी चीज़ को ध्यान में रख के सरकार सारा प्रबंध A to Z की है। आप लोगों की बस देरी है कि इस पद पर जल्दी से नियुक्ति लेने की। दोस्तों आगे हम लोग बात करते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि सामुदायिक शौचालय की साफ सफाई करने की नौकरी ज़्यादा अच्छी नहीं है। दोस्तों आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूं, जैसे कि वीडियो के शुरू में मैंने बताया कि एक बार सफाई कर्मी की पोस्ट निकली थी, उसमें बहुत सारे PhD holder और पोस्ट ग्रेजुएट लोग भी अप्लाई किए थे और आज की डेट में बहुत सारे 12वीं पास और स्नातक परास्नातक लोग भी सफाई कर्मी का काम कर रहे हैं। तो दोस्तों नौकरी कोई छोटी बड़ी नहीं होती है। अगर सरकारी नौकरी है, जहां तक हम लोग इसको अस्थायी नौकरी के तौर पर देख रहे हैं सामुदायिक शौचालय में caretaker की भर्ती को लेकर, इसी चीज़ को ध्यान में लेके अब मैं दोस्तों आप लोगों के मेट वाले प्रश्न को बड़े अच्छे तरीके से जवाब दे देता हूं। मैं कमेंट सेक्शन में देखा हूं और हर एक कमेंट सेक्शन को मैं बड़े अच्छे से जवाब देता हूं। उम्मीद करूंगा दोस्तों, अगर आप लोग मेरे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को subscribe कीजिए और घंटी का बटन द्वारा अपलोड की जाने वाली हर एक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। एक और निवेदन करना चाहूँगा, अगर आप लोग मेरे इस वीडियो को अपने सभी फेसबुक और व्हाट्सएप के दोस्तों के पास शेयर करेंगे तो आपके दोस्तों की भी पूरी मदद हो सकेगी। दोस्तों, वीडियो को शेयर करना एक बहुत बड़ा परोपकारी का काम होता है, जिसमें आप लोग वो परोपकार ले सकते हैं। यानी अगर आप किसी भी योजना का लाभ उठाकर पैसे कमा रहे हैं, आप कोशिश कीजिए आपके भाई बहन भी उस योजना का लाभ जल्दी से जल्दी उठाकर पैसे कमा सकें। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं MET के बारे में, जो नरेगा में मेट की भर्ती चालू हो चुकी है। आप लोगों को एक गुड न्यूज़ दे दूं दोस्तों कि अयोध्या में MET की भर्ती चालू हो चुकी है। जो भी भाई बहन अयोध्या से हैं वो अपने ब्लॉक स्तर पर जाकर संपर्क कर सकते हैं। इस तरीके के अपडेट मैं बार बार लेके आता रहूंगा, किस डिस्ट्रिक्ट में किस मंडल में भर्ती शुरू हो गई है। तो दोस्तों, उम्मीद करूंगा आप लोग मेरे इस यूट्यूब चैनल को जरूर subscribe कीजिए। दोस्तों, आपको मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ, बहुत सारे भाई बहन इस तरीके के कमेंट कर रहे हैं कि सर वेतन कितना होगा। दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं, 72,000 रुपये वेतन फिक्स तो नहीं है। सरकार आपको 250 रुपये पर डे के हिसाब से डेली वेजेस यानी दिहाड़ी भी दे सकती है। जैसा कि मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में कि 46,000 मेट की भर्ती होनी है, जिसमें से 25,000 महिलाओं को वरीयता दी जाएगी। उसमें से भी जो महिलाएं होंगी उसमें से अगर वो स्वयं सहायता samuh की सदस्य हैं या फिर दिव्यांग हैं तो उनको वरीयता दी जाएगी। दोस्तों, और हम लोग ये कमेंट ले रहे हैं कि कुछ लोग कह रहे हैं कि मेट की भर्ती कहाँ होगी। दोस्तों, आप अपने ब्लॉक स्तर पर जाकर असिस्टेंट डेवलपमेंट ऑफिसर ADO, सहायक ग्राम विकास अधिकारी से संपर्क कर सकते हैं, वो आपको पूरी डिटेल जानकारी दे देंगे। दोस्तों, अगर हम लोग सैलरी की इशू को देखते हैं, कुछ लोगों की भर्ती हो चुकी है लेकिन उनकी MET की सैलरी नहीं आ रही है, यानी मेट की सैलरी नहीं आ रही है। तो दोस्तों, मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि आप अपने ब्लॉक स्तर पर आप अपने डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर और डेवलपमेंट ऑफिसर DO से जाके बात कर सकते हैं इस प्रक्रिया को लेके। उससे पहले आपको अपने प्रधान और रोजगार सेवक के हस्ताक्षर लेने पड़ेंगे एक एप्लीकेशन फॉर्म लिख के। जी हाँ दोस्तों, अगर फिर भी आपको कहीं समस्या आ रहा है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, हर एक कमेंट का मैं जवाब देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोग मेरे इस वीडियो को अंत तक देख रहे हैं। अगर मेरे इस वीडियो को आप लोग अभी तक देख रहे हैं तो मेरे इस वीडियो को सब लाइक, चूंकि जब आप मेरे वीडियो को लाइक करते हैं तो मुझे एक मोटिवेशन मिलता है इस तरीके की ज्ञानवर्धक चीज़ें लाने के लिए। उम्मीद करूंगा दोस्तों आप लोग मेरे इस यूट्यूब चैनल को subscribe किए होंगे। अगर आपने मेरे इस यूट्यूब चैनल को subscribe नहीं किया है तो अभी जाके subscribe कीजिए और घंटी का बटन जरूर दबाइए ताकि मेरे द्वारा अपलोड की जाने वाली हर एक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो दोस्तों।
दोस्तों youcanearn YouTube channel को subscribe करने के लिए दबाएं subscribe का बटन और घंटी का बटन जरूर दबाएं।